नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका अपना जॉब वाला भैया आप लोगों के बीच एक फिर से अच्छी खबर लेके आया हूँ। अच्छी खबर इसलिए क्योंकि काफ़ी लोग हताश निराश हैं, क्योंकि जैसा कि लॉकडाउन की स्थिति है वो देश में बरकरार है और ऐसा ऐसे आसार सामने आए हैं कि ये इसका एक्सटेंशन ही होगा। ये अभी कुछ ऐसे कोई निर्देश नहीं जारी किए गए हैं जिससे कुछ राहत मिले लोगों को। ऐसा बिल्कुल लग रहा है कि ये बढ़ेगा, अभी एक्सटेंड एक्सटेंड होगा। तो ऐसे में जो वैकेंसीज़ हैं इस पर काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ी हैं। तो जो हमारे जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं, जो पहले से तैयारी कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए ये कुछ नेगेटिव जा रहा था। तो ऐसे में उन लोगों को चाहिए कि वो नेगेटिव ना जाएं। जो हाथ में है आपके, जो पेपर्स के लिए अभी पहले से विज्ञापन जारी किए गए थे, उनकी तैयारी में लग जाएं। तो इसीलिए आप लोगों को थोड़ा सा पॉजिटिविटी के लिए मैंने ये वीडियो डाला है कि आप लोग ज़रूर देखें इस वीडियो को, पूरी वीडियो देखें तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं कि नहीं। वैसे तो ये DDA की वैकेंसी है, तो इसमें छः सौ उनतीस टोटल कुल पोस्ट है और अलग अलग कैटेगरीज है। तो इसमें आप लोगों के लिए जो बेसिक है, जो एक्सपीरियंस वाले पोस्ट हैं, उसके लिए मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगा। मुझे भी पता है, मैं काफ़ी बेसिक्स वीडियो बनाता हूँ, एक्सपीरियंस वालों के लिए नहीं है। जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए मैं केवल बनाया मैंने ये। तो इसमें मैंने बस तीन पोस्टों का जिक्र किया है। पहला जो आपके स्क्रीन पे ऊपर दिख रहा है, सचिवालय सहायक, इसके लिए आपको ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है। किसी भी सब्जेक्ट से अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, मेरे कहने का मतलब आर्ट्स, साइंस या कॉमर्स किसी से भी हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और साथ ही साथ पटवारी, पटवारी के लिए आपको ग्रेजुएशन, सिंपल ग्रेजुएशन विदाउट किसी एक्सपीरियंस के अगर आप ग्रेजुएट हैं तो आप इसके पटवारी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और माली की जो वैकेंसी है उसके लिए कैंडिडेट को बस दसवीं पास होना चाहिए, तो आप माली के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और चलिए इसको पूरे डिटेल में आप लोगों को अच्छे से जो ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाएंगे, वहाँ से नोटिफिकेशन पे आपको वहाँ दिखाएंगे कि क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी है, कितने पोस्ट्स हैं, पूरे आप लोग को पूरा चीज़ बताया जाएगा। इसलिए मेरे साथ वीडियो में अंत तक बने रहें तो आपको अच्छी जानकारी मिलेगी। और मेरा वीडियो पसंद आता है तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और कमेंट करें। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट करना ना भूलें, और अगर आपको अच्छा लगता है तो शेयर ज़रूर करें। चलिए चलते हैं। ये जो आपके सामने आपके स्क्रीन पे दिख रहा है ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए, ये वाली D D A dot O R G dot in. तो D D A dot O R G dot in पे आपको जाना है और इसमें ज़्यादा कहीं नीचे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा नीचे आएंगे वेबसाइट पे तो आपका जो सबसे पहला ऑप्शन जो दिख रहा होगा यहाँ पे, ये वाला ऑप्शन जो दिख रहा है यहाँ पे direct recruitment two thousand twenty, direct recruitment two thousand twenty पे आप क्लिक करेंगे तो आपको जो वैकेंसीज आई है उस पर ये पेज रिडायरेक्ट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं कि हेल्प डेस्क का नंबर दिया हुआ है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो संपर्क करने के लिए। उसके बाद यहाँ पर लिंक दिया हुआ है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, क्योंकि ये ओपन हो चुका है एक तारीख से ही और आप इसको तीस तारीख तक भर सकते हैं, तीस अप्रैल तक इसका लास्ट डेट है। और उसके बाद देखिए जो रिक्रूटमेंट का जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो थर्ड नंबर यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा होगा आपको, ये वाला, तो इसको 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 हम लोग डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके नीचे जो है वो है आपका कॉरिजेंडम, जो इसका डेट एक्सटेंड किया गया है, पहले कुछ कम था और इसको बढ़ा के तीस अप्रैल तक किया गया है, तो उसका नोटिफिकेशन है। तो चलिए हम लोग इसका रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन डाउनलोड करते हैं और उसमें देखते हैं कि क्या दिया हुआ है। जैसा कि आपके फ़ोन के स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि यहाँ पे डेट का कुछ मेंशन किया हुआ है। चलिए आपको डेट के बारे में बता देते हैं। इसकी जो ओपनिंग डेट है यहाँ पे आपके सामने है, एक अप्रैल से इसकी ओपनिंग डेट हुई थी और इसकी जो लास्ट डेट है वो है तीस अप्रैल तक। ये तीस अप्रैल तक फॉर्म भरी जाएगी शाम के छः बजे तक। और आपका जो फ़ी पेमेंट है, जो ऑनलाइन फ़ी पेमेंट करना है आपको चार मई तक आप कर सकते हैं। चार मई तक छः बजे शाम तक आप कर सकते हैं, तो उसके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ से जो आपको पोस्ट्स दिखने शुरू हो जाएंगे, लेकिन मैं जो, मैंने जो बात पहले आपको बताई है कि मैं बस फ्रेशर्स के लिए ही आपको बताऊंगा। इसमें जो बाकी पोस्ट है वो एक्सपीरियंस बेस्ड है, तो एक्सपीरियंस बेस्ड के लिए मैं, मैंने ये वीडियो नहीं बनाई है, जो फ्रेशर है उनके लिए ही है, तो उस पर ही बात करेंगे बस। लेकिन पोस्ट का जो आपको नाम दिखा देते हैं, एक्सपीरियंस वाली पोस्ट है डिप्यूटी, डिप्यूटी डायरेक्टर सिस्टम। उसके बाद जो पोस्ट है आपका डिप्यूटी डायरेक्टर प्लानिंग, उसके बाद है आपका assistant director, assistant director system, assistant accountant officer, उसके बाद आप आएंगे प्लानिंग असिस्टेंट, उसके बाद एस ओ है हॉर्टिकल्चर का, उसके बाद है एग्रीकल्चर असिस्टेंट, सर्वेयर। सर्वेयर में अगर आपने I T I कर रखी है तो आप डाल सकते हैं, अगर आपके पास एक्सपीरियंस हो दो साल के तो तभी डाल सकते हैं। स्टेनोग्राफर है तो स्टेनोग्राफर का तो आप लोगों को पता ही होगा, अगर आपने स्टेनोग्राफी सीख रखी है तो आप इसको डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो वैसे कैंडिडेट्स ज़्यादा नहीं है, लेकिन अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपके लिए है, सही है। सौ पोस्ट है इसमें स्टेनोग्राफर के लिए, अगर आपने स्टेनोग्राफी सीख रखी है तो ज़रूर अप्लाई करें, अच्छा मौका है आपके लिए। उसके बाद ये देखिए एक जो पोस्ट हम लोग जिस पे बात करेंगे है पटवारी। तो पटवारी का जो पोस्ट है आपके सामने यहाँ पे दिख रहा होगा, ये देखिए पटवारी का पोस्ट है। इसमें जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है यहाँ पे दे रखा है कि graduate from any recognised university और इक्विवेलेंट। अगर आप ग्रेजुएट हैं, सिंपल ग्रेजुएट हैं किसी भी सब्जेक्ट से, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और डिज़ायरेबल, डिज़ायरेबल मतलब ऐच्छिक होता है, अगर ज़रूरत नहीं है, अगर इन चीज़ों की अगर है तब भी चलेगा, नहीं है तब भी चलेगा, लेकिन आपको कंप्यूटर नॉलेज होना अनिवार्य है। तो पटवारी के लिए कंप्यूटर आपको अगर आता है तो आपके लिए।
अगली जो पोस्ट है उस वो है माली, उसके लिए हम लोग बात करने वाले थे। माली के लिए यहाँ पे देखिए माली का दिया हुआ है, इसमें आपका हंड्रेड पोस्ट टोटल है, अप्लाई कर सकते हैं। और आपको बस सिंपल सा एक मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए और कोई किसी भी प्रकार की ऐच्छिक भी इसमें कोई अप्लीकेबल नहीं है। बस सिंपल सा अगर आपने मैट्रिक कर रखी है तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। सरकारी नौकरी की चाह है आपको और आप तैयारी कर रहे हैं कुछ दिनों से, तो आप इसको डालें ज़रूर। कोई भी नौकरी छोटी बड़ी नहीं होती है, अगर आप डाल के अपनी अपना वो चेक कर सकते हैं स्किल कि आप इसके लिए भी एलिजिबल हैं या नहीं। माफ़ करेंगे, आपका जो नॉलेज है इसके लायक भी है कि नहीं, आप ज़रूर फॉर्म भर के देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। तो अगला है हमारा जिसके लिए बारे में हम लोग बात करेंगे वो है आपका ये सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट। तो यहाँ पे आपके सामने दिख रहा होगा सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, ये देखिए जे आर, जे आर का मतलब जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, यानी कि कन्या सचिवालय सहायक, जिसका आपको वहाँ पे पहले मिला था, मैंने जो बनाया हुआ था सबसे पहले जो नोटिस में, तो इसके बारे में लिखा था। तो इसमें देखिए क्या मांग रहा है कि twelfth class equivalent qualification from the recognised board और यूनिवर्सिटी। तो इसमें आपको ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है और साथ में इसमें टाइपिंग आपको आनी चाहिए, पैंतीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में और तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में। तो ये काफ़ी बेसिक होता है, अगर थोड़ा सा भी आपको टाइपिंग का नॉलेज है पहले से तो आप ये कर सकते हैं। अब इस समय है आपके पास अच्छा मौका है, अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी सरकारी नौकरी के लिए, तो आप ज़रूर इस फॉर्म को अप्लाई करें और अपनी किस्मत आजमाएं, क्योंकि आपका जो तैयारी है वो व्यर्थ ना जाए। और आप जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति ये खुलेगी तो उसका जो एग्ज़ाम डेट अनाउंस अनाउंस कर दिया जाएगा, क्योंकि जो ये लॉकडाउन की स्थिति में ये बहाली के लिए विज्ञापन आया है तो इसका मतलब है कि ये बहाली प्रक्रिया पूरी की जाएगी जल्दी ही। तो इसके लिए आप लोग को बिल्कुल घबराना नहीं है। तो मैंने जो आपको नोटिफिकेशन है वो बता दिए हैं। अब थोड़ा कुछ और देखता हूँ नीचे, अगर कुछ और अच्छा मिलता है तो आपको बताता हूँ। चलिए आपको थोड़ा एग्ज़ाम के बारे में बता देते हैं। जैसे कि पटवारी का आपका दिख रहा होगा सामने, इसका जो एग्ज़ाम है दो पालियों में होगा, एक होगा प्रीमिनरी और एक होगा आपका मेंस। तो जैसा कि होता है जनरली ये ग्रेजुएट लेवल वैकेंसी है, तो इसमें आपको दो स्टेज में एग्ज़ाम देने पड़ेंगे। वही जनरल अवेयरनेस का है आपका, जनरल इंटेलिजेंस है, रीजनिंग है, ability, arithmetical numerical ability, Hindi, English. तो बस इतने का पेपर है। 120 क्वेश्चन आएंगे, 120 ऑफ टू आवर्स, दो दो घंटे का पेपर होगा। वैसे ही आपका जो स्टेज टू है वो 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 मार्क्स के, दो घंटे का होगा। इसमें भी वही है आपका, थोड़ा सा स्पेशल होगा। जनरल अवेयरनेस है, special emphasis on the Delhi, Delhi के बारे में कुछ ज़्यादा पूछेगा जनरल अवेयरनेस में। उसके बाद कह रहा है general intelligence, general ability, arithmetic numerical ability, English language comprehension, Hindi और उर्दू। तो जो बेसिक आपकी जो अगर आपकी तैयारी अच्छी होगी तो ये सब आप पहले से भी पढ़ते आ रहे होंगे। तो चलिए दूसरा जो पोस्ट था जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, इसमें क्या है, इसमें भी जो है एग्ज़ाम दो स्टेजेस में होंगे। तो पहले स्टेज में general awareness, general and intelligence and reasoning ability, arithmetic, numerical ability, English. तो 120 नंबर का क्वेश्चन है इसमें भी। और तो दूसरा पार्ट है इसका, उसमें है आपका the question paper shall be of 50 minutes, 50 minute का पेपर होगा ये, 100 मार्क्स के लिए होगा और 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इसमें। पार्ट वन जो होगा आपका कंप्यूटर फंडामेंटल्स, पार्ट टू होगा कीवर्ड शॉर्टकट की, इंटरनेट, पार्ट थ्री होगा M S Word, M S Excel, M S PowerPoint. और stage two examination will be qualifying in nature, there there will not be any penalty for wrong answers. तो इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, आप लोग की अच्छी बात है। और इसका जो पार्ट टू सेकेंड स्टेज है, ये अच्छी बात यह है कि आपको बस इसमें क्वालिफाई कर जाना है। जो मिनिमम मार्क्स होते हैं thirty five percent, forty percent जो भी निर्धारित किया जाएगा कट ऑफ के अनुसार से या पहले से निर्धारित होगा, तो आपको बस उतना ही लाना है। तो मान के चलिए थर्टी थ्री या थर्टी फाइव मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे और इसका नंबर जुड़ेगा नहीं, जो आपका स्टेज वन का मार्क्स है केवल वही जोड़े जाएंगे। तो इसके लिए घबराइएगा नहीं बिल्कुल। और वैसे भी काफ़ी बेसिक्स है कंप्यूटर्स का, तो कंप्यूटर्स के बेसिक्स आप मात्र दो दिन में कर सकते हैं, काफ़ी घबराने की कोई बात नहीं है। और आपको जो तैयारी करनी है, जो आपकी जो जनरल कंपटीशन की तैयारी है, ऊपर वाला जो पार्ट है स्टेज वन का, उसके लिए अच्छे से तैयारी करें, और या तो आप करते आ रहे हैं तो आपका जो पेपर काफ़ी अच्छा जाएगा। तो चलिए एक और जो पोस्ट रह गया है हमारा, वो था माली। माली के लिए यहाँ पे देखिए करा single stage online examination followed by trade test, practical test. इसमें है कि आपको एक ही पेपर लिया जाएगा। The question paper shall be of two hours during of 120 marks consisting of 120 questions. मतलब कि 120 मार्क्स का क्वेश्चन होगा और 120, दो घंटे का वो होगा, सॉरी माफ़ करिएगा, दो घंटे का पेपर होगा और 120 मार्क्स के लिए 120 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। मतलब कि एक मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा और ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। Of the respective discipline as well as question on the test of reasoning, quantitative aptitude, general awareness and English language, followed by the trade test, practical test of the shortlisted, shortlisted candidates which will be qualifying in nature. इसमें भी है भाई कि आपका अगर शॉर्टलिस्ट कर जाते हैं तो ट्रेड, ट्रेड टेस्ट मतलब कि कितना आपको ज्ञान है मिट्टी पौधों के बारे में, जो मालिक को जो बेसिक नॉलेज होता है उसी के बारे में थोड़ा बहुत पूछा जाएगा और उसमें आपको बस क्वालिफाई कर जाना है। उसमें ऐसा नहीं है कि हाँ उसमें भी मैक्सिमम मार्क्स लेके आए हैं, बस आपको बस क्वालिफाई करना है। और इसका जो पार्ट फर्स्ट है सेम है, उसमें आप मैक्सिमम तैयारी करें, प्रिपरेशन करें और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेके आएँ कि आपका सिलेक्शन पहले हो जाए। तो अगर आप लोगों को फॉर्म भरने में भी किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके बताएं, मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर भी नीचे वो दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप डायरेक्ट वहाँ पे भी मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं वहाँ पे भी आपको आपकी पूरी मदद करूँगा। आप लोगों को किसी भी एप्लीकेशन को भरने में अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत आती है तो आप मुझसे बिना हिचकिचाहट संग, बिना संकोच आप मदद मांग सकते हैं, मैं हमेशा आपके लिए तैयार हूँ। तो चलिए मुझे यही बताना था आप लोगों को कि आप लोग अगर आप तैयारी करते आ रहे हैं तो आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी राहत भरी न्यूज़ थी कि लॉकडाउन की स्थिति में भी आप लोग ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और सभी कर सकते हैं। देखिए टेंथ के भी, टेंथ वालों के लिए भी यहाँ पे दे रखा है, ट्वेल्थ वालों के लिए भी है और ग्रेजुएशन वालों के लिए भी है, तो सबके लिए यहाँ पे है। और दिल्ली में आप लोगों के लिए DDA की वैकेंसी है, ये DDA की वैकेंसी है। तो DDA का जो मतलब होता है दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी, यही होता है DDA। तो दिल्ली में जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इस, इसी के अंदर ये वैकेंसीज निकली हुई हैं और ये काफ़ी पुरानी अथॉरिटी है। तो इसके लिए और काफ़ी अच्छा ये संस्था है, आप इसमें जाके बहुत अपना फ्यूचर सिक्योर कर सकते हैं। तो इसलिए आप ज़रूर इस फॉर्म को भरें अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं काफ़ी दिनों से। और जैसे कि भविष्य में मुझे लग रहा है कि काफ़ी कम वैकेंसीज आने वाली हैं, इसलिए जो भी आ रही हैं उसको ज़रूर भरें। तो चलिए, मुझे आप लोग को यही बताना था। मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें मेरे चैनल को। चलिए, इसी के साथ ही धन्यवाद।